सो, हम पढ़ रहे थे Information Technology Act 2000, ये Part 2 है। इसके पहले ऑलरेडी Part 1 में हमने सेक्शन टेन ए तक कवर कर चुके थे। आज चैप्टर 4 शुरू करना है सेक्शन 11 से। सो, चैप्टर 4 जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट हाँ थोड़ा बहुत कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं जो आपको समझना बहुत ज़रूरी है। वहाँ से क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि एक आध क्वेश्चन कोई आ सकता है। चैप्टर 4 का नाम है attribution, acknowledgement and dispatch of electronic records. तो सबसे पहले शुरू करते हैं सेक्शन 11 से। सेक्शन 11 आपका बात करता है एट्रीब्यूशन के बारे में। एट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड्स मतलब इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड जो है आपका उस पर किसका अधिकार है। ठीक है, सपोज करो इसका एग्जांपल लेते हैं। एग्जांपल लेते हैं कि एक मिस्टर इंडिया है, आपने मूवी तो देखी ही होगी मिस्टर इंडिया वाली, मोगैम्बो याद आ गया होगा। तो अगर मिस्टर इंडिया जो है वो एक मेल भेजता है, क्या भेजता है? मेल आईडी से अपनी मेल भेजता है। ठीक है, मेल आईडी से इसने भेजा मेल किसको? मोगैम्बो को। और मोगैम्बो को ये धमकाता है मेल के अंदर, बोलता है कि मैं तुझे जान से मार डालूंगा, मैं तेरे छोटे छोटे टुकड़े कर दूंगा। ठीक है, इस तरीके की धमकी भेजता है। अब ये बताओ मोगैम्बो के पास जब ये मेल आया तो मोगैम्बो को क्या पता चलेगा कि ये मेल किसने भेजा है? मिस्टर इंडिया की मेल आईडी से आया है, तो मिस्टर इंडिया ने भेजा है, यही मानेगा ना, यही मानेगा। तो मतलब देखा जाए तो ये मेल किसका है? मिस्टर इंडिया ने भेजा है। तो मिस्टर इंडिया जो है यहाँ पर हो जाएगा आपका ओरिजिनेटर, क्योंकि इसने ये मेल भेजा है। और जिसको मिला मोगैम्बो वो कौन है? एड्रेसी। और ये मैं कॉन्सेप्ट आपको पहले भी बता चुका हूँ Part 1 में, अगर आपने नहीं देखा है तो पहले वो देख लेना। चलिए, तो अब जो सेक्शन 11 में बात करता है एट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड्स, तो एक जो इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड है वो ओरिजिनेट, उसके ऊपर जो है ओरिजिनेटर का अधिकार है, ये कब माना जाएगा? जब ओरिजिनेटर द्वारा भेजा गया है। जैसे कि आपका इस केस में यहाँ पर मिस्टर इंडिया खुद बोलता है उसको कि मैं तेरे छोटे-छोटे टुकड़े कर दूंगा, ऐसा मेल बकायदा लिखता है और भेज देता है मोगैम्बो को। ठीक है, तो if it was sent by the originator himself. दूसरा बात करता है अगर मोगैम्बो, आपने मूवी देखा होगा, उसमें मुझे नाम तो याद नहीं आ रहा, एक चश्मे वाला एक और जो किरदार रहता है, वो जो उसके साथ ही रहता है हमेशा, अगर वो उसके थ्रू भिजवा रहा है, उसके पास अथॉरिटी है, by a person who had the authority कि वो ओरिजिनेटर के बिहाफ में एक्ट कर सके, तो भी माना जाएगा कि भाई इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड पे किसका अधिकार? ओरिजिनेटर का, वो एट्रीब्यूटेड टू ओरिजिनेटर हो जाएगा। तीसरा बात करता है by an information system programmed by और on behalf of the originator to operate automatically. आपने देखा होगा, आप ओला उबेर कुछ भी कभी ऐसा कुछ होता है, आप कंप्लेंट करते हो वहां पे कि I am not satisfied with your service, तो वहां से तुरंत क्या फटाक से रिप्लाई आता है कि we are sorry for the inconvenience, ऐसा ऐसा करके, तो वो कंप्यूटर जनरेटेड होता है। ठीक है, व्हाट्सएप में भी जैसे व्हाट्सएप बिजनेस अकाउंट है तो उसमें भी आप चाहो तो ऐसा फीड कर सकते हो कि कोई भी आपको इवन हाई भी मैसेज भेजेगा तो सबसे पहले आपको जाएगा thank you for contacting the legal bench bar, how can I help you, ठीक है। तो इस तरीके के ऑटोमेटिक जनरेटेड तब भी माना जाएगा अगर उसका ओरिजिनेटर का कुछ ऐसा सिस्टम उसने बनाया हुआ है और उससे मैसेज गया, तब भी माना जाएगा कि इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड जो है उसके थ्रू एक तरीके से आया है। तो ये बात करता है एट्रीब्यूशन की, ये बात करता है अधिकार की। आगे बढ़ते हैं सेक्शन 12। क्या सेक्शन 11 इंपॉर्टेंट है? उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। सेक्शन 12 में कुछ कॉन्सेप्ट समझना जरूरी है। बात करता है एक्नॉलेजमेंट ऑफ रिसिप्ट की, कि कब आपको क्या है, जब मान के चलो अगर पहला वाला ही केस ले हम, जहां पर मिस्टर इंडिया ने मेल भेजा मोगैम्बो को, ठीक है, मिस्टर इंडिया मेल भेजता है मोगैम्बो को, तो मिस्टर इंडिया बोलता है, अब यहाँ पर टुकड़ों टुकड़ों वाली बात नहीं है, मारने काटने वाली बात नहीं, दोनों, दोनों में बड़ा ही भाईचारा है और बिजनेस कर रहे हैं। मिस्टर इंडिया जो है ये ऑयल बेचता है, तो इसने उस मेल में कुछ लिखा होगा अपने उससे रिलेटेड कि मैं इतना माल आपको भेज दूंगा या भेज दिया है या रख दिया है कुछ भी करके, या जैसी हमारी बात हुई थी उस हिसाब से मैं माल चढ़ा रहा हूं, तो अगर आपकी सहमति हो तो आप भेज दो वहां से कंसेंट। तो जब मोगैम्बो उसको बताएगा कि हाँ मुझे आपका मेल मिल गया है, मतलब कि जो मेल रिसीव हुआ है ना उसको एक्नॉलेज कर रहा है, ठीक है, तो जब वो उसका एक्नॉलेजमेंट दे देगा तब मिस्टर इंडिया मानेगा कि हाँ ये जो है इसको वैलिड माना जाएगा इस इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड को। वो डिपेंड करता है कि मिस्टर इंडिया की क्या कंडीशन है। आइए एक एक करके देखते हैं। सेक्शन 12 के अंदर एक्नॉलेजमेंट ऑफ रिसिप्ट के बारे में बात करता है कि ओरिजिनेटर जो है मतलब mister India has not stipulated, इसने कुछ स्पेसिफाई नहीं किया है कि acknowledgement of receipt of electronic report record जो है वो पर्टिकुलर फॉर्म में देना चाहिए। मतलब इसने ये नहीं बोला कि भाई मैंने आपको मेल भेजा तो आप मेल के ही थ्रू मुझे बताओ, मतलब क्या आप व्हाट्सएप के थ्रू भी बता सकते हो कि भाई आपका मेल आ गया है, आप कॉल करके भी बता सकते हो आपका मेल आ गया है, आप आ, क्या बोलते हैं कबूतर के मुंह में चिट्ठी देके कि भाई उड़ जा काले कावा और जाके उसको बता दे, ऐसे भी आप भेज सकते हो। क्यों? क्योंकि पर्टिकुलर फॉर्म नहीं बताया है, पर्टिकुलर मेथड नहीं बताई है। तो इन्होंने बोला एक्नॉलेजमेंट किस तरीके से दिया जा सकता है, इन्होंने बोला कम्युनिकेट कर दो आप एड्रेसी को, ठीक है, ऑटोमेटेड या अदरवाइज किसी भी तरीके से, है ना। Then any conduct of the addressee, addressee मतलब मोगैम्बो का कंडक्ट क्या है। अगर मान के चलो मिस्टर इंडिया बोल रहा है कि आ, मैं इतना माल यहां से चढ़ा रहा हूं और उसने पढ़ लिया और उसने पैसे डाल दिए मिस्टर इंडिया के अकाउंट में, ये क्या दर्शाता है? ये मोगैम्बो का कंडक्ट दर्शाता है, एड्रेसी का कंडक्ट दर्शाता है कि हाँ भाई इसको मेल रिसीव हो गया है, तभी इसने जितना मैं माल भेजने वाला था उसका पैसा इसने मेरे अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया है, क्योंकि वो सफिशिएंट होना चाहिए इंडिकेट करने के लिए ओरिजिनेटर को कि भाई इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड हमको मिल चुका है। ये पहला केस है। किस केस में? जब ओरिजिनेटर ने कोई कंडीशन नहीं बताई है कि भाई तू मुझे मेल से एक्नॉलेजमेंट दे, तू मुझे फोन करके दे, तू मुझे व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, तू मुझे कबूतर के पैर में चिट्ठी बांध के भेज, ऐसा कुछ नहीं बताया। अब बताया सब, सबसेक्शन 2 में कि अगर उसने स्टिपुलेट किया है कोई कंडीशन, ओरिजिनेटर ने बोला कि भाई मैंने मेल भेजा है तो आप भी मुझे मेल के थ्रू ही बताओ, तो ओरिजिनेटर ने अगर स्टिपुलेट किया है कि इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड जो है बाइंडिंग तभी होगा, देखो क्लियरली लिखा है ओनली Only on receipt of an acknowledgement, जब मुझे एक्नॉलेजमेंट रिसीव होगा। Then unless acknowledgement has been so received, जब तक एक्नॉलेजमेंट रिसीव नहीं होता, जब तक एक्नॉलेजमेंट रिसीव नहीं होता इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड को क्या नहीं माना जाएगा। The electronic record shall be deemed to have been never sent by the originator. मतलब अगर आपने मुझे नहीं बताया कि, देखो दोनों केस हैं, दोनों को उसको फिर से एक बार समझते हैं, इजीली है, बहुत ही सिंपल है, एक बार और देख लो। ओरिजिनेटर ने स्टिपुलेट कर दिया कि भाई मुझे रिसिप्ट ऑफ एक्नॉलेजमेंट चाहिए, हाँ पर्टिकुलर फॉर्म मैंने नहीं बताया तो आप किसी भी तरीके से बता सकते हो। दूसरे में उसने क्या किया, दूसरे में उसने स्टिपुलेट किया कि मुझे तो एक्नॉलेजमेंट चाहिए, मतलब आपको मेल मिल गया है, ये आपको बताना पड़ेगा तभी मैं इस चीज को बाइंडिंग मानूँगा, वरना नहीं मानूँगा। तो आपको मेल वापस से उसका एक्नॉलेजमेंट देना होगा, रिसीव हो गया। अदरवाइज ओरिजिनेटर क्या बोल रहा है कि मैंने ये मेल कभी भेजा ही नहीं, मतलब ये इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड को मैं नहीं मानूँगा। ठीक है, तीसरा केस है जब ओरिजिनेटर ने स्टिपुलेट नहीं किया है, ये नहीं स्पेसिफाई किया है कि इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड बाइंडिंग होगा तब जब रिसिप्ट ऑफ एक्नॉलेजमेंट आप मुझे दोगे, तो क्या होगा, तो एक्नॉलेजमेंट अगर रिसीव नहीं हुआ है ओरिजिनेटर द्वारा with in the time specified, एक महीने दो महीने जो भी टाइम उनके बीच स्पेसिफाई या एग्री किया होगा उनने, या फिर मान के चलो कोई भी टाइम उन लोगों ने डिसाइड नहीं किया है, एग्री नहीं किया गया है, तो with in a reasonable time, ठीक है, देन ओरिजिनेटर जो है नोटिस देगा एड्रेसी को। अगर रीजनेबल टाइम में भी नहीं आता है तो ओरिजिनेटर जो है एक नोटिस भेजेगा एड्रेसी को, ये बोलते हुए कि भैया कोई एक्नॉलेजमेंट आपकी तरफ से नहीं आया है, मैंने मेल भेजा था, तो आपको मैं इतना समय और दे रहा हूं कि अगर आप एक्नॉलेजमेंट मुझे भेज देते हो तो तो ठीक है, वरना मैं ये मानूँगा कि मैंने वो कभी भेजा ही नहीं वो मेल। आई होप अभी क्लियर होगा। If no acknowledgement received within the aforesaid time, जिसमें उसने जो नोटिस भेजा था, तो he may after giving notice to the addressee treat the electronic record as though it never been sent. इस पर क्वेश्चन घुमा फिरा के एक आध क्वेश्चन बन सकता है। आई होप कॉन्सेप्ट बढ़िया तरीके से क्लियर हो गया होगा। मतलब कुल मिला के ये बोल रहा है कि मैंने आपको मेल भेजा तो आप बता तो दो कि भाई मेल रिसीव हुआ नहीं हुआ, क्या आपकी टिप्पणी है उस पर, उसके बारे में बात हो रही है। फिर वहीं पर उन्होंने कंडीशन अगर डाले तो कंडीशन फिर फॉलो करें, नहीं डाले तो नहीं करें, आपको मालूम ही, बता ही चुके हैं। आगे बढ़ते हैं सेक्शन 13। सेक्शन 13 बात कर रहा है time and place of dispatch and receipt of electronic record. मतलब बात कर रहा है कि किस समय, समय या जगह की बात हो रही है डिस्पैच से related and receipt of electronic से रिलेटेड। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले इन्होंने एक सेविंग क्लॉज डाला हुआ है, बोलते हैं सेव इज अदरवाइज एग्रीड, मतलब अगर आपस में कुछ बात हो गई है तो उसको छोड़ के ओरिजिनेटर और एड्रेसी मतलब मिस्टर इंडिया और मोगैम्बो के बीच में अगर कुछ और बात हो गई है तो फिर वो ठीक है, उनके हिसाब से कर लें। अदरवाइज जो डिस्पैच है इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड का, ये कब माना जाएगा, जब ये कंप्यूटर रिसोर्स में एंटर हो जाएगा, ओरिजिनेटर के कंट्रोल से बाहर हो जाएगा। एग्जाम्पल वही लेते हैं मिस्टर इंडिया वाला। मिस्टर इंडिया ने क्या किया है, मेल भेजा, मिस्टर इंडिया ने मेल भेजा, बढ़िया कंप्यूटर में टाइप किया कि मैं तेरे छोटे छोटे टुकड़े कर दूंगा और दबा दिया बटन सेंड का। अब बताओ क्या मिस्टर इंडिया के हाथ में है कि इसको रोक ले? इस मेल को क्या मिस्टर इंडिया रोक सकता है? वो तो गया ना कंप्यूटर रिसोर्स के अंदर, अब वो नेट वेट के हिसाब से चला जाएगा जैसा भी जाएगा। क्या मिस्टर इंडिया उसको रोक सकता है? नहीं रोक सकता। तो हम मानेंगे कि जो ओरिजिनेटर है, जो मिस्टर इंडिया है आपका, उसने तो डिस्पैच कर दिया। ये है आपका डिस्पैच से रिलेटेड। देन सबसेक्शन 2, यहां भी इन्होंने एक सेविंग क्लॉज डाल दिया कि भैया अगर आप दोनों की कुछ अंडरस्टैंडिंग हो गई है म्यूचुअल तो फिर ठीक है, आप अपने हिसाब से देख लो, वरना जो टाइम ऑफ रिसिप्ट है इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड का उसको किस तरीके से डिटरमाइन किया जाएगा ये इन्होंने नीचे दे दिया। ठीक है, तो अब क्या-क्या दिया है इन्होंने यहाँ पर, एक बार इसको देख लेते हैं। तो आइए इनकी कंडीशन देख लेते हैं क्या-क्या बोल रहा है, कैसे डिटरमाइन किया जाएगा टाइम ऑफ रिसिप्ट। तो सबसे पहले इन्होंने बोला कि if the addressee has designated a computer resource, अगर एड्रेसी ने बताया हुआ है भाई कंप्यूटर रिसोर्स उसका, उसने बताया है कि यहां से ये मेन वर्क करता है, ठीक है, किस पर्पस के लिए, रिसीव करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड। अगर उसने डेजिग्नेट कर दिया है कोई कंप्यूटर रिसोर्स, तो जब वो रिसीव होगा when the electronic record enter the designated computer. मान के चलो मैं ऑफिस में काम करता हूँ, वहां पे मेरा एक कंप्यूटर रखा हुआ है और उसी की मैंने मेल आईडी दी हुई है, या यही कंप्यूटर रिसोर्स है जहां पर जब ये एंटर होगा तभी मैं इसको रिसीव मानूंगा। तो अगर मैंने डेजिग्नेट कर दिया है कोई कंप्यूटर रिसोर्स, तो जब मुझे उस कंप्यूटर पे वो चीज रिसीव होगी तभी मैं मानूंगा कि मुझे रिसीव हुई है। दूसरा बात करता है, अगर इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड भेजा गया है computer resource of the addressee जो कि डेजिग्नेटेड कंप्यूटर नहीं है, मतलब मान के चलो कि मेरे घर पे एक लैपटॉप रखा था, उस पर भेज दिया उन्होंने, ठीक है, अगर उस पर भेजा और मैंने उसको डेजिग्नेट नहीं किया गया है, तो जब इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड में रिट्रीव करूंगा, मतलब जब रात को घर जाऊंगा, बढ़िया मेल वेल खोलूंगा, तब देखूंगा कि अच्छा ये मेल भेजा हुआ है इन्होंने इस आईडी पे, तो इसको आप इस तरीके से एग्जांपल लेके आप समझ सकते हो, थोड़ा इजी हो जाएगा। अगर इसको मेल आईडी के फॉर्म में कन्वर्ट कर देना इस एग्जांपल को, तो बहुत ही बढ़िया हो जाएगा कि मैंने दी आई थी आपको मेल आईडी ऑफिशियल, आपने भेज दी मेरे जो, अ, अ, कूल वाली फंकी वाली कोई मेल आईडी जो मैंने बचपन में बनाई थी उस वाली मेल आईडी पे, वो भी मैं यूज़ करता था, आपने उस पर भेज दिया। तो जब मैं घर जाऊंगा उस लैपटॉप में मेल आईडी का मेरा लॉगिन है, मैं वहां पर देखूंगा, तब मैं उसको, मतलब जब मैं रिट्रीव करूंगा, जब देखूंगा, तब माना जाएगा कि रिसीव किया है। अदरवाइज अगर मैंने डेजिग्नेट कर दिया है तो जब डेजिग्नेटेड कंप्यूटर रिसोर्स पर आएगा तब मैं उसको मानूंगा। देन बी की बात करें, अगर एड्रेसी ने नहीं डेजिग्नेट किया है कोई भी computer resource along with specific specified timings वगैरह भी नहीं बताई हैं, तो if any receipt occur when the electronic record enter the computer resource of the addressee.
अगर आपने डेजिग्नेट नहीं किया कंप्यूटर रिसोर्स, कोई भी आपने कोई स्पेसिफाइड टाइमिंग्स नहीं बताई है, तो रिसिप्ट कब माना जाएगा कि कब आपके पास चला गया है, जब इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड एंटर हो जाएगा एड्रेसी के कंप्यूटर रिसोर्सेज। जैसा कि मैंने बोला मिस्टर इंडिया ने मेल पे सेंड दबा दिया तो इसका मतलब वो ओरिजिनेटर के उससे तो चला गया, ठीक है। अब जब उसके उसमें एंटर हो जाएगा कंप्यूटर रिसोर्स में एड्रेसी के, भले वो देखे नहीं देखे, हम मानेंगे कि उस तक पहुँच गया है, रिसीव हो गया है। आई होप क्लियर होगा। इसको आप एक बार रीड करना इत्मीनान से, आराम से इसको पढ़ना, बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आएगा। क्वेश्चन इस पर बन सकता है बिल्कुल। देन सबसेक्शन 3 बात करता है सेव एज अदरवाइज एग्रीड, वही सब की भाई अगर ऑलरेडी डिस्कस हो चुका है तो एन इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड जो है डीम्ड टू बी डिस्पैच्ड, मतलब अगर कुछ अलग आपसे डिसाइड आपने कर लिया है तो वो ठीक है, अदरवाइज एक इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड अगर डीम्ड टू बी डिस्पैच कब मानेंगे, एट द प्लेस जहां पर ओरिजिनेटर का प्लेस ऑफ बिजनेस है, and deemed to be received at the place where the addressee has his place of business. मतलब प्लेस ऑफ बिजनेस जैसे जो मेरा ऑफिस है, ठीक है, वहां पर मैं काम कर रहा हूं, ठीक है, तो इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड को डीम्ड टू बी डिस्पैच माना जाएगा कि जहां पर ओरिजिनेटर का प्लेस ऑफ बिजनेस है, वैसे ही एड्रेसी के केस में कि जहां पर एड्रेसी का प्लेस ऑफ बिजनेस है। सिंपल है, कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे बढ़ते हैं fourth, the provision of subsection 2 जो है अप्लाई होगा, नॉट स्टैंडिंग दैट, इससे फर्क नहीं पड़ता कि कंप्यूटर रिसोर्स की प्लेस जो है वो लोकेटेड डिफरेंट है फ्रॉम द प्लेस जहां पर इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड जो है deemed to have been received. मतलब जो कंप्यूटर रिसोर्स की प्लेस कहीं और थी, आपको रिसीव कहीं और हुआ, अलग-अलग प्लेस है अगर तो क्या, तो इन्होंने बोला है यहाँ पर कि जो अप्लाई होगा, प्रोविजन जो है अप्लाई होगा, इससे फर्क नहीं पड़ता कि जो प्लेस है कंप्यूटर रिसोर्स की वो लोकेटेड डिफरेंट जगह और जो इलेक्ट्रॉनिक आपको रिकॉर्ड रिसीव हुआ है वो deemed to have been received under subsection 3 हुआ है, ठीक है। तो आप इसको बढ़िया तरीके से कर लीजिएगा, इतना कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर ये ऊपर वाला जो मेन पॉइंट था ना वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट था कि अगर आपने उसको इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड के बारे में कि अगर आपने भेजा है कंप्यूटर रिसोर्स में, ठीक है, तो वहां पर कहाँ रिसीव होगा, तो वो रिसिप्ट वाला पॉइंट पहला वाला सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। उसके बाद ये जो है ये बेसिक कुछ कुछ चीज़ें बता रहे हैं कि अगर आपके पास प्लेस ऑफ बिजनेस में रिसीव माना जाएगा, ठीक है, तो ये सब चीज़ें थोड़ा सा एक बार इसको देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। सबसेक्शन 4 ऑलरेडी कर चुके हैं, प्रोविजन सबसेक्शन 2 के जो हैं वो अप्लाई होंगे। सबसेक्शन 2 मतलब क्या कि ये किस तरीके से हम रिसीव मानेंगे कि कब आपको रिसीव हुआ एक तरीके से, ठीक है। चलिए देन आता है सबसेक्शन 5, बात करता है for the purpose of this subsection if the originator और the addressee is more than one place of business, एक से ज्यादा प्लेस ऑफ बिजनेस है तो जो भी प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस होगी उसको हम मानेंगे place of business. Then B बात करता है ओरिजिनेटर और एड्रेसी अगर कोई प्लेस ऑफ बिजनेस नहीं है तो जहां वो रह रहे हैं, जो भी उनका रेसिडेंस है, उसको हम मान लेंगे deemed to be a place of business. तीसरा यूजुअल प्लेस ऑफ रेसिडेंस के बारे में है, body corporate means the place जहां पर वो रजिस्टर्ड है, जहां भी जो भी ऑफिस में जहां भी रजिस्टर्ड होगी उसको माना जाएगा कि वो यूजुअल प्लेस ऑफ रेसिडेंस है।
आई होप सेक्शन 12 आपको क्लियरली समझ में, 13 सॉरी क्लियरली समझ में आ गया होगा। Time and place of dispatch and receipt के बारे में बात करता है कि कब डिस्पैच मानेंगे, कब रिसीव मानेंगे। कुछ अलग देखो, इसका एक एक्सेप्शन मात्र यही है जो सेविंग क्लॉज है कि इन दोनों ने कुछ अलग से डिसाइड कर लिया है कि भाई मैं तो तब रिसीव मानूंगा जब तू मुझे कॉल करेगा, तो फिर बात अलग है, या फिर मैं तब, अ, रिसीव मानूंगा जब तू मुझे 3 मिस कॉल देगा, चौथा नहीं आना चाहिए, ठीक है, जस्ट किडिंग। बट इस तरीके से कुछ भी अगर ये डिसाइड कर लेते हैं तो वो एक्सेप्शन हो जाएगा एक तरीके से। उसके बाद बाकी का इन्होंने बता दिया है कि हम वरना इस तरीके से डिटरमाइन मानेंगे कि कंप्यूटर रिसोर्स डेजिग्नेटेड है तो वहां पर अगर रिसीव हुआ है, अगर नहीं है तो फिर क्या होगा। तो ये सब हम पढ़ चुके हैं, आपने एक बार इसको अच्छे से कर लेना है। आगे बढ़ते हैं चैप्टर 5। चैप्टर 5 इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा, बात करता है secure electronic records and secure electronic signature के बारे में। मतलब उतना भी इंपॉर्टेंट नहीं है, बट कुछ चीजें हैं जो आप देख लो। और क्या होता है ना, आईटी एक्ट से लोग काफी डरते हैं, तो इस, इस पॉइंट ऑफ व्यू से भी मैं थोड़ा सा, अ, कोशिश कर रहा हूँ कि एक एक सेक्शन आपको पढ़ा दूं कि किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो तो फिर भी आपका हो जाएगा अच्छे से। तो चलिए शुरू करते हैं। सेक्शन 14 सिक्योर इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड के बारे में बात करता है। यहाँ पर कुछ नहीं है, इन्होंने ऐसा बोल दिया है कि हम इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड को एक तरीके से सिक्योर कब मानेंगे। तो उन्होंने बोला अगर कोई सिक्योरिटी प्रोसीजर है तो जब वो अप्लाई किया इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड पे at a specific point of time, तो वो रिकॉर्ड को deem to be a secure माना जाएगा उस पॉइंट ऑफ टाइम से जब तक वो वेरीफाई नहीं होता, मतलब to the time of verification तक उसको हम सिक्योर मानेंगे, ठीक है। मतलब कि सब बढ़िया है, कोई गड़बड़ नहीं है। देन इंपॉर्टेंट नहीं है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं, बट आप बस सुनते जाओ, समझते जाओ। सेक्शन 15 बात कर रहा है सिक्योर इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर। तो इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर को कब deem to be a secure माना जाएगा, इसके बारे में ऑलरेडी हम पहले वाले में भी बात कर चुके हैं कि जो सिग्नेचर क्रिएशन डेटा होता है, जो आपके साइन होते हैं at the time of affixing signature, वो आपके कंट्रोल में था, एक्सक्लूसिवली आपके कंट्रोल में था और किसी अदर पर्सन के नहीं, तो हम मानेंगे कि भाई ये इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर सिक्योर है। दूसरा कि वो जो डेटा है वो स्टोर्ड एंड अफिक्स्ड है एक्सक्लूसिव मैनर में, जो प्रिस्क्राइब्ड है आईटी एक्ट द्वारा, वैसा कुछ है। तीसरा, तीसरा तो है नहीं एक्सप्लेनेशन, फिर उन्होंने दे दिया डिजिटल सिग्नेचर और सिग्नेचर क्रिएशन डेटे का मतलब प्राइवेट की जो सब्सक्राइबर की होती है, ठीक है। याद आ रहा है नहीं आ रहा? प्राइवेट की पब्लिक की हमने पढ़ा था, इंपॉर्टेंट है बहुत। प्राइवेट की से आप क्रिएट करते हो डिजिटल सिग्नेचर, पब्लिक की से आप उसको वेरीफाई करते हो, ये कई बार क्वेश्चन आया हुआ है। सेक्शन 16, सेक्शन 16 बात करता है सिक्योरिटी प्रोसीजर एंड प्रैक्टिसेस, बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है। सेंट्रल गवर्नमेंट जो है for the purpose of section 14 and 15, मतलब सिक्योर करने के लिए चीजों को ये सिक्योरिटी प्रोसीजर प्रिस्क्राइब करते हैं कि भाई इस तरीके का, इस लेवल का आपका सिक्योरिटी प्रोसीजर होना चाहिए, तब हम मानेंगे कि वो सिक्योर है। तो यही सब बातें यहाँ पर की गई हैं। आगे बढ़ते हैं चैप्टर 6। ओके, चैप्टर 6 बात करता है, ये one of the most important chapter है क्योंकि यहाँ पर आपको सर्टिफाइंग अथॉरिटी, कंट्रोलर और ये वगैरह आपको मतलब कुल मिलाकर इस एक्ट के जो चालक है, रेगुलेशन, सर्टिफाइंग अथॉरिटीज, ये आपको डीएससी देते हैं, क्या करते हैं, कंट्रोलर इसको लाइसेंस देता है, ये आपको देता है, तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से पढ़ेंगे। Chapter 6 regulation of certifying authorities. Section 17 जो है बात करता है कलेक्टर, सॉरी कलेक्टर बोल रहा हूँ, कंट्रोलर के अपॉइंटमेंट के बारे में and other officers. सबसे पहला क्वेश्चन, कंट्रोलर को कौन अपॉइंट करता है? तो आपके सामने आंसर है सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है। ठीक है, ये अपॉइंट करेगी कंट्रोलर ऑफ सर्टिफाइंग अथॉरिटी को किस पर्पस के लिए? इस एक्ट के पर्पस के लिए, जो भी ऑब्जेक्ट है उसको फुलफिल करना, और साथ ही साथ में सब्सिक्वेंट या सेम नोटिफिकेशन के साथ ये अपॉइंट करेंगे डेप्यूटी कलेक्टर और असिस्टेंट कलेक्टर को। तो डीसी और एसी इनको भी ये अपॉइंट किया जा रहा है, या तो सेम नोटिफिकेशन के साथ या फिर सब्सिक्वेंट नोटिफिकेशन के साथ किया जा रहा है। तो इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है डायरेक्ट आपका, ये भी पूछा जा सकता है किस सेक्शन में अपॉइंट किया जा रहा है, और वरना सेंट्रल गवर्नमेंट तो इंपॉर्टेंट है ही कि ये अपॉइंट कर रही है। आगे बढ़ते हैं, कंट्रोलर जो है क्या क्या उसके फंक्शंस होंगे, क्या क्या फंक्शंस करता है इस एक्ट के अंदर। तो subject to the general control and direction of central government, obviously वो अपॉइंट कर रही है तो उसके कंट्रोल में रहेगा। Then deputy collector, assistant collector जो है ये परफॉर्म करेंगे फंक्शन जो इसको कंट्रोलर, जो कंट्रोलर है ना वो इनको जो फंक्शंस देगा वो परफॉर्म करेंगे, और उसी के under general superintendence and under the control of controller के अंदर ये लोग काम करेंगे, डीसी और एसी। क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस जो भी है सेंट्रल गवर्नमेंट बोलेगी वो होगा, हेड ऑफिस और ऑफिस वगैरह इन्होंने यहाँ पर बता दिया है। देयर शाल बी सील होगी एक कंट्रोलर की, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट जो हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कौन और कौन कौन है। देन आता है फंक्शंस, कंट्रोलर के फंक्शंस क्या हैं। अभी ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट स्टिल आपको मालूम होना चाहिए। हमने ऑलरेडी देखा सर्टिफाइंग, सर्टिफाइंग अथॉरिटी को ये, uh, वो देता है, क्या बोलते हैं, आपको लाइसेंस इशू करता है। तो यही सारी चीजें इसके अंदर आएंगी। कंट्रोलर क्या क्या फंक्शन परफॉर्म करता है एक बार फटाफट देख लेते हैं। बात करता है exercising supervision over the activities of certifying authority. नाम में ही कंट्रोलर ऑफ सर्टिफाइंग अथॉरिटी, सर हमको मालूम है सर्टिफाइंग अथॉरिटी को कंट्रोल करता है, सुपरवाइज करता है, सब कुछ ये देखता रेखता रखता है। देन बी बात करता है सर्टिफाइंग पब्लिक कीज, पब्लिक कीज को सर्टिफाई करता है सर्टिफाइंग अथॉरिटीज की। लेड आउट स्टैंडर्ड्स, स्टैंडर्ड्स को लेइंग डाउन करता है जो कि सर्टिफाइंग अथॉरिटी द्वारा मेंटेन्ड होते हैं। ये स्पेसिफाई करेगा क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए सर्टिफाइंग अथॉरिटी के पास, तभी उसको लाइसेंस दिया जाएगा। क्या उसके पास इतना इंफ्रा है, क्या उसके पास इतनी टेक्नोलॉजी है कि वो इन चीज़ों को रन कर पाएगा, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपका कंट्रोलर देखता है। ठीक है, देन स्पेसिफाई करेगा contents of written printed visual material advertisement जो कि डिस्ट्रीब्यूट होंगे, ठीक है, सर्टिफिकेट एंड पब्लिक की के द्वारा। Specifying the form contents of electronic signature specify, ये वगैरह वगैरह आप पढ़ लेना, इसको सेंस नहीं बनता इतना ज़्यादा, आप डिटेल में जाओ, एक बार रीडिंग बस इसकी लगानी है और कुछ नहीं है यहाँ पर। ठीक है, बेसिक ऑलरेडी हम जो डिस्कस कर चुके हैं वही सब यहाँ पर दिया हुआ है। आगे बढ़ते हैं, सेक्शन 19 बात करता है recognition of foreign certifying authorities. गलती से अगर क्वेश्चन आ जाए, बड़ा ही सिंपल है, जैसा हमारे यहाँ पर एक्चुअली MPADPO 2009 में यहाँ से एक क्वेश्चन आया हुआ भी है। ठीक है, जैसे कि नॉर्मल सर्टिफाइंग अथॉरिटी है वैसे ही कुछ नहीं है, बस फॉरेन सर्टिफाइंग अथॉरिटी है। अब उसको रिकॉग्निशन, उसको आप क्या कर रहे हो, आप रिकॉग्नाइज कर रहे हो उसको, ठीक है, मान्यता दे रहे हो एक तरीके से। तो कैसे दोगे, तो वही वहां पर प्रोसीजर एक तरीके से लिखा हुआ है कि कंट्रोलर जो है रिस्ट्रिक्शन और कंडीशन के साथ कंट्रोलर जो है प्रीवियस अप्रूवल लेनी होगी सेंट्रल गवर्नमेंट की। ऊपर परमिशन नहीं लेनी पड़ रही थी सेंट्रल गवर्नमेंट की अगर सर्टिफाइंग अथॉरिटी को दे रहे थे, अभी आगे देखेंगे भी, बट अगर आप, अ, फॉरेन सर्टिफाइंग अथॉरिटी को दे रहे हो तो प्रीवियस अप्रूवल आपको लगेगी सेंट्रल गवर्नमेंट की, and by notification in the official gazette recognise किया जाएगा फॉरेन सर्टिफाइंग अथॉरिटी को एज अ सर्टिफाइंग अथॉरिटी इस एक्ट के अंदर। सबसेक्शन 2 बात करता है where any certifying authority recognise under subsection 1, तो इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर सर्टिफिकेट जो है जो इशू किए जाएंगे उसके द्वारा वो वैलिड होंगे। ऑब्वियसली बात है, एक बार आप सर्टिफाइंग अथॉरिटी बन गए तो फिर तो सब कुछ वैलिड है, तो ये ईएससी वगैरह दे सकते हैं, इशू कर सकते हैं। कंट्रोलर जो है मे इफ ही सेटिस्फाई कि सर्टिफाइंग अथॉरिटी ने कॉन्ट्रवेंशन किया, उल्लंघन किया है कोई भी कंडीशन का, कोई रिस्ट्रिक्शन जो उनके ऊपर लगाए हुए थे, तो वो क्या कर सकते हैं, रीजन वगैरह रिकॉर्ड करके भाई रिवोक करा जा सकता है उनके रिकॉग्निशन को, मतलब मान्यता छीन ली जाएगी। आगे बढ़ते हैं, section 20 controller to act as repository, ये आपका ओमिट हो चुका है। देन आता है आपका section 21 licence to issue electronic signature certificate. Licence दिया जा रहा है कि आप लाइसेंस दे रहे हो इश्यू करने का ईएससी, तो कोई भी व्यक्ति, कौन होगा सर्टिफाइंग अथॉरिटी या कौन कर सकता है, तो इन्होंने बोला कोई भी व्यक्ति एप्लीकेशन लगा सकता है कंट्रोलर को लाइसेंस लेने के लिए कि भाई हम ईएससी मतलब इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर सर्टिफिकेट इशू करना चाहते हैं। सबसेक्शन 2 बात करता है कि जो भी लाइसेंस है ना वो ऐसे ही नहीं दे दिया जाएगा, कोई भी लाइसेंस इशू नहीं किया जाएगा अंडर सबसेक्शन 1 जब तक एप्लीकेंट जो है ना कुछ रिक्वायरमेंट फुलफिल नहीं करता relating to qualification, expertise, man power, इतने लोग होने चाहिए, फाइनेंशियल रिसोर्सेज, पैसा वगैरह होना चाहिए, अदर इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज होनी चाहिए जो कि ज़रूरी है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है इशू करने के लिए ईएससी को। ठीक है, जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा प्रिस्क्राइब्ड है कि भाई ये सब चीज़ें आपके पास होनी चाहिए, अगर ये सब है तो अगर आपने एप्लीकेशन के लिए अप्लाई किया है तो आपको लाइसेंस दिया जा सकता है। और लाइसेंस जो ग्रांट किया जाएगा इस सेक्शन में वो वैलिड होगा उतने समय के लिए जितना सेंट्रल गवर्नमेंट प्रिस्क्राइब करेगी। ऑब्वियसली यही करता धरता है इस एक्ट की। ये जो लाइसेंस ये ट्रांसफरेबल या हेरिटेबल नहीं होगा, मतलब आपके मरने के बाद आपके बच्चों को नहीं मिल जाएगा, या आप चाहो तो कभी आपके पास पैसे की कमी पड़ी तो आपने सोचा कि यार इसको ट्रांसफर कर देता हूं और पैसे ले लेता हूं, ऐसा नहीं कर सकते। ट्रांसफरेबल और हेरिटेबल नहीं है, ये आपका एमसीक्यू भी है, ये आपका एमसीक्यू भी है। देन आगे बढ़ते हैं, सब्जेक्ट टू सच टर्म, जो भी कंडीशन स्पेसिफाई करेंगे रेगुलेशंस वो सब भी आपको करना होगा। सो बेसिकली सेक्शन 21 में से इंपॉर्टेंट क्या है कि कोई भी व्यक्ति अप्लाई कर सकता है, एप्लीकेशन लगा सकता है लाइसेंस लेने के लिए, ईएससी इशू करने के लिए। ठीक है, कुछ, अ, क्राइटेरिया है वो फुलफिल कर देता है, और साथ ही साथ में इंपॉर्टेंट है ट्रांसफरेबल और हेरिटेबल नहीं है लाइसेंस। आगे बढ़ते हैं, सेक्शन 22 एप्लीकेशन के बारे में बात कर रहा है कि कोई व्यक्ति एप्लीकेशन तो लगा सकता है बट एप्लीकेशन कैसे लगाया जाए। तो जो एप्लीकेशन है लाइसेंस लेने के लिए वो किस फॉर्म में होगा, वो उसमें होगा जैसा सेंट्रल गवर्नमेंट बोलेगी। सबसेक्शन 2 बात करता है जो भी एप्लीकेशन है ना उसके साथ कुछ चीजें आपको भेजनी होगी, जैसे कि सर्टिफिकेशन प्रैक्टिस स्टेटमेंट। हमने ये डेफिनेशन क्लॉज में भी देखा था, शायद मैंने वहां पर स्किप भी करवा दिया हो। इतना इंपॉर्टेंट एक स्टेटमेंट देना होता है सर्टिफाइंग अथॉरिटी को, तो वो होता है आपका सर्टिफिकेशन प्रैक्टिस स्टेटमेंट। देन दूसरा बात करता है statement including the procedure with respect to identification. Applicant जो लगा रहा है उसका आइडेंटिफिकेशन, जैसे कि कुछ भी जो भी, अ, क्राइटेरिया ये मांगेंगे कि यही आपको देना है, आधार कार्ड की कॉपी, ये वो लाइसेंस वगैरह, तो ऐसा कुछ आइडेंटिफिकेशन एप्लीकेंट का जाएगा। तीसरा जो फीस है वो आपको पे करनी होगी, जो कि पच्चीस हजार रुपए से ज्यादा नहीं होगी। आपका एमसीक्यू इंपॉर्टेंट है कि भाई कितनी फीस होती है, तो उन्होंने बोलेंगे नॉट एक्सीडिंग 25,000 रुपीज, जो कि प्रिस्क्राइब्ड है सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा। ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से ये आपका एमसीक्यू भी है। आगे बढ़ते हैं सेक्शन 23। अभी तो देखा हमने एप्लीकेशन लगाया, अब मान के चलो एप्लीकेशन दे दिया, अब आपने एप्लीकेशन दिया तो आपको लाइसेंस इशू हो गया, अब इशू हो गया तो एक्सपायर हुआ तो रिन्यूअल की बात भी तो आएगी। तो रिन्यूअल के बारे में बात करता है आपका सेक्शन 23, बोलता है कि एप्लीकेशन रिन्यूअल कराया जा सकता है इन सच फॉर्म जिसमें वो प्रिस्क्राइब कर दे और अकम्पनीड बाय सच फीस जो प्रिस्क्राइब्ड हो, बट हाँ 5000 से ज्यादा नहीं होगी। अगेन आपका एमसीक्यू, 5000 रुपए से ज्यादा की फीस नहीं होगी एंड 45 दिन का कम से कम नोटिस दिया जाएगा कि भाई एक्सपायर होने वाला है, हमको रिन्यूअल चाहिए, तो आपको 45 डेज पहले बताना है, not less than 45 days before the date of expiry. जब एक्सपायर होने वाला हो तो 45 दिन कम से कम बचे हों, उसके पहले पहले आप बता दो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो ये दोनों ही एमसीक्यू हो गए, not less than 45 and not exceeding 5000। ऊपर था फीस 25,000 से ज्यादा नहीं होगी। ये तीनों एमसीक्यू इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। आगे बढ़ते हैं, सेक्शन 24 बात करता है प्रोसीजर फॉर ग्रांट और रिजेक्शन ऑफ लाइसेंस, कि कब दे दिया जाएगा या रिजेक्ट किया जाएगा। तो कंट्रोलर जो है जब आप उसको एप्लीकेशन दोगे 21 के 1 में, तो वो डॉक्यूमेंट्स को देखेगा, पढ़ेगा, समझेगा। जो भी एप्लीकेशन के साथ आपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह कंप्लीट किए हैं उन सबको देखने के बाद उसको लगता है कि हाँ भैया ये बंदा फिट है इस चीज़ के लिए, ग्रांट कर दिया जाएगा, या फिर हाँ भैया ये बंदा फिट है तो इसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया, या तो देखो दो ही चीज़ होती है, तो ग्रांट करेंगे या ऑब्वियसली रिजेक्ट किया जाएगा, कुछ ना कुछ कमी होगी या नहीं होगा, जैसा भी उनको ठीक लगता है। हाँ, अगर रिजेक्ट किया जा रहा है तो आपको हमेशा मैं बोलता हूँ, जितने भी मैं, अ, हमने लेक्चर्स यहाँ पर लिए हुए हैं कि कभी भी रिजेक्ट किया जाता है या कुछ भी ऐसा उनके खिलाफ कोई एक्शन लिया जाता है तो एक अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड दिया जाता है। तो एप्लीकेंट को क्या है, एक अपॉर्चुनिटी दी जाएगी कि आप अपना केस को प्रेजेंट कर लो कि आप कुछ कहना चाहते हो तो आगे। देन नेक्स्ट आता है सस्पेंशन ऑफ लाइसेंस। सेक्शन 25 बात करता है कि इस लाइसेंस को सस्पेंड भी तो किया जा सकता है। आपको लाइसेंस दिया, आपने कुछ उल्लंघन किया, जरूरी थोड़ी रिवोक ही कर दे, कैंसिल ही कर दे, पहले एक छोटी मोटी वार्निंग में सस्पेंड कर दिया जाता है। तो कितने दिन के लिए सस्पेंड होगा, ये सब यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, देखते हैं। कंट्रोलर जो है अगर सेटिस्फाई हो जाता है इंक्वायरी करने के बाद कि कुछ तो गड़बड़ है दया, कुछ तो गड़बड़ है, कुछ तो घोटाला है, तो क्या होगा? तो कंट्रोलर अगर सेटिस्फाइड हो गया आफ्टर मेकिंग सच इंक्वायरी कि सर्टिफाइंग अथॉरिटी ने क्या किया है, Made a statement in the application for the issue और रिन्यूअल ऑफ द लाइसेंस जो कि गलत है या फॉल्स है, मतलब कोई इंफॉर्मेशन गलत दे दी या झूठी दे दी। Then B, fail to comply with the terms and conditions subject to which the license was granted. जो लाइसेंस दिया गया था उसमें कुछ कंडीशन, कुछ टर्म्स एंड कंडीशन थी कि भैया ये सब फॉलो करना है, आप उनको फॉलो करने में, कंप्लाई करने में फेल हो गए। सी बात करता है fail to maintain the procedure and standard specified in section 30। Section 30 में कुछ प्रोसीजर स्टैंडर्ड दिया हुआ है, उनको आपने मेंटेन नहीं करा। डी, कॉन्ट्रावीन एनी प्रोविजन, इस एक्ट के रूल रेगुलेशन एक्ट या कोई ऑर्डर का आपने उल्लंघन किया है तो आपके लाइसेंस को रिवोक किया जा सकता है। ठीक है, अभी रिवोक की बात हो रही है, सुनिएगा, सस्पेंशन अब आएगा, अभी रिवोक की बात हो रही है। देन इन्होंने बोला कि कोई भी लाइसेंस को रिवोक तब तक नहीं किया जाए जब तक एक रीजनेबल अपॉर्चुनिटी ना दे दी जाए of showing cause against the propose revocation, कि भाई हम रिवोक करना चाह रहे हैं, आप कुछ कहना चाहते हो, तो एक अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड दे दिया। अब कंट्रोलर जो है अगर उसको रीजनेबल कॉज है कि हाँ यार इनका जो लाइसेंस है ऐसा कोई ग्राउंड आ रहा है कि इनका रिवोक किया जा सकता है, सबसे पहले रिवोक ना करते हुए सस्पेंड किया जाएगा उस लाइसेंस को जब तक इंक्वायरी पेंडिंग है। मतलब इनको लगा कि भाई कोई दिक्कत है तो सबसे पहले आप क्या करो, सस्पेंड कर दो, और साथ ही साथ साइमल्टेनियसली इंक्वायरी चलती रहेगी और इंक्वायरी में पाया गया आगे जाके तो आप रिवोक भी कर सकते हो, ऐसा कुछ आएगा डायग्राम। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। देन प्रोविजो बात करता है कि कोई भी लाइसेंस को सस्पेंड जो है ना 10 दिन से ज्यादा नहीं किया जाएगा। ये आ गया आपका एमसीक्यू, एक्सीडिंग 10 डेज, 10 दिन से ज्यादा सस्पेंड नहीं कर सकते हो, बट एक कारण है, एक रीजन से कर सकते हो। जब सर्टिफाइंग अथॉरिटी जो है रीजनेबल अपॉर्चुनिटी दे दे आपको, मतलब ओबीएच दे दे कि भाई हम सस्पेंड कर रहे हैं 25 दिन के लिए, ठीक है, क्योंकि आप 25 दिन में पैसा डबल करने जा रहे थे, ठीक है, तो <laughs> आपका अगर 25 दिन में हम सस्पेंड करने जा रहे हैं तो फिर मौका दिया जाएगा, बट अगर 5 दिन, 8 दिन, 9 दिन के लिए करने जा रहे हैं तो कोई नहीं, फिर तो ऐसे ही कर देंगे, हमारी मर्जी भैया, हमारा हमने दिया लाइसेंस, हम कर रहे हैं, ठीक है। बट 10 दिन से ज्यादा गया तो फिर आपको अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड कह लो या अपॉर्चुनिटी उसके अगेंस्ट जो भी प्रपोज सस्पेंशन के अगेंस्ट आपको कुछ बोलना है, वैसा कुछ अपॉर्चुनिटी दी जा रही है। इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट है 10 दिन से ज्यादा आप नहीं कर सकते हो, बट कब कर सकते हो ये भी इंपॉर्टेंट एक्सेप्शन। आई होप ये यहां तक क्लियर है। देन आगे बढ़ते हैं सबसेक्शन 3। कोई भी जो सर्टिफाइंग अथॉरिटी है, नो सर्टिफाइंग अथॉरिटी जिसका लाइसेंस सस्पेंड हुआ है, ऑब्वियस सी बात है सस्पेंड हो गए हो आप, तो अच्छा बताओ स्कूल से सस्पेंड होते हो तो क्या स्कूल जा सकते हो, अलाउ है? नहीं है अलाउड। आप क्लास में भी नहीं बैठ सकते हो जाके, हाँ बैठ जाओ बात अलग है, फिर भगा दिया जाएगा। बट अगर <laughs> अगर सस्पेंड कर दिया गया है तो इनका जो एकमात्र काम है एक तरीके से इशू करना ईएससी मेन जिसके लिए इन्होंने लाइसेंस लिया है, तो वो ऑब्वियसली नहीं कर पाएंगे ना भैया। आगे बढ़ते हैं, सेक्शन 26 बात करता है नोटिस ऑफ सस्पेंशन और रिवोकेशन ऑफ लाइसेंस।
Where the licence of the certifying authority suspend और रिवोक, जहां पर लाइसेंस जो है सर्टिफाइंग अथॉरिटी का सस्पेंड किया जा रहा है या रिवोक किया जा रहा है, तो कंट्रोलर जो है पब्लिश करेगा नोटिस उस सस्पेंशन का, रिवोकेशन का, उसके डेटाबेस में जो वो मेंटेन करता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मतलब कि ये एक तरीके से क्या होगा, ऐसा ना हो कि हमने सस्पेंड कर दिया या हमने रिवोक कर दिया, बट भाई वो अगला खुन्नस में काम किए जा रहा है, ईएससी फर्जी ईएससी इशू किए जा रहा है, तो ऐसा ना हो, लोगों को भी पता चले। तो इन्होंने बोला डेटाबेस में जो वो मेंटेन करते हैं वहां पर भी ये उसमें डालेंगे, ठीक है। दूसरी चीज, जहां पर एक या एक से ज्यादा रिपोजिटरीज हैं, सर ये क्या हो गया, डिपॉजिटरी तो सुना, ये रिपोजिटरी क्या है, सुनो सुनो, रिपोजिटरी क्या एक सेंट्रल लोकेशन होती है जिसमें डेटा स्टोर या मैनेज किया जाता है। क्या होती है? एक सेंट्रल लोकेशन होती है जिसमें डेटा स्टोर या मैनेज किया जाता है। इसको मैं साइड में लिख भी देता हूं। क्या होती है? एक सेंट्रल लोकेशन जिसमें डेटा, डेटा मैनेज या स्टोर किया जाता है, मैनेज या स्टोर किया जाता है। सर सेंट्रल लोकेशन मतलब देखो, सेंट्रल फाइल स्टोरेज लोकेशन जो होती है ना, इसको आ, हम कह सकते हैं कि ये स्टोर्ड होती है सर्वर पर, ठीक है, जो कि एक्सेस किया जा सकता है मल्टीपल यूजर द्वारा, तो वहां पर ये सब चीजें इसमें डाल देते हैं। तो इन्होंने बोला अगर एक या एक से ज्यादा रिपोजिटरी है, ठीक है, where one or more repositories are specified, तो कंट्रोलर नोटिस वहां भी डालेगा उस सस्पेंशन रिवोकेशन का सारे रिपोजिटरीज में। Provided that database containing the notice of such suspension or revocation as the case may be shall made available through a website वगैरह पे भी डाल दो, राउंड द क्लॉक, मतलब 24 घंटे आप डाल दो भाई कि लोगों को एक्सेसिबल हो, लोगों को पता चले कि भाई ये इनको सस्पेंड या रिवोक कर दिया है, तो इनसे जाके ना बनवा लाना आप, ठीक है। Then provided further that controller may if he consider necessary publicize the contents of database in such electronic और अदर मीडिया, अगर उनको कुछ अप्रोप्रिएट लगता है तो कहीं और भी उस चीज को वो पब्लिश कर सकते हैं। Then section 27 power to delegate, controller जो है राइटिंग में डीसी और एसी को ऑथराइज करके अपनी पावर दे सकता है अपने इस चैप्टर के अंदर। देन आता है पावर टू इन्वेस्टिगेट कॉन्ट्रावेंशन, तो कंट्रोलर या कोई भी ऑफिसर जो उसके द्वारा ऑथराइज है वो इन्वेस्टिगेशन वगैरह कर पाएगा, जो भी अगर एक्ट का उल्लंघन हुआ है तो। बाकी जो पावर कैसी होगी, यहाँ पर एक क्वेश्चन बन सकता है अगर बनना चाहे तो, मतलब उतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट स्टिल अगर बनना चाहे तो, कंट्रोलर या जो ऑफिसर ऑथराइज है ना इनके द्वारा, ये इनके पास पावर किस तरीके की पावर होगी, तो पावर इनके पास होगी इनकम टैक्स अथॉरिटी जैसी पावर होगी जब ये इन्वेस्टिगेशन कर रहे होंगे under chapter 13 of income tax act 1961। गलती से अगर ये क्वेश्चन बन जाए तो आपका आंसर सही होना चाहिए कि भाई इस एक्ट के अंदर पावर आईटी अथॉरिटी जैसी होगी। आगे बढ़ते हैं, access to computers and data section 29।
सेक्शन 29 इतना कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, बात कर रहा है without harming to the provision of subsection 1 of section 69, controller या कोई भी पर्सन जो ऑथराइज है उसके द्वारा अगर उनको रीजनेबल ऐसा लगता है, रीजनेबल कॉज है उनके पास कि यार कुछ ना कुछ उल्लंघन हुआ है, कोई ना कोई इस एक्ट के अंदर ऑफेंस हुआ है, तो have access to any computer, ये कोई कंप्यूटर का एक्सेस ले सकते हैं, डेटा मटेरियल वगैरह ये सब, ये सब सर्च वगैरह करने के लिए ये कर सकते हैं, ऑब्टेन कर सकते हैं इंफॉर्मेशन वगैरह जिस भी व्यक्ति या जिस भी कंप्यूटर सिस्टम से ऐसा कोई अपराध हुआ है, ठीक है। Then subsection 2, for the purpose of subsection 1, controller और any person authorised by him may by order direct any person in charge of, जो भी व्यक्ति इंचार्ज है या कंसर्न्ड है उस ऑपरेशन से, कंप्यूटर सिस्टम से, डेटा वगैरह जो भी, कि भाई आप reasonable technical and other assistance वगैरह प्रोवाइड करो जो भी जरूरी है, इंपॉर्टेंट नहीं, सेक्शन 29 स्किप भी कर दोगे चलेगा। आगे बढ़ जाओ। <clears throat> सेक्शन 30 बात करता है certifying authority to follow certain procedure. ये जो सर्टिफाइंग अथॉरिटी है ये कुछ प्रोसीजर फॉलो करेगी। तो इन्होंने बोला सर्टिफाइंग अथॉरिटी क्या क्या करेगी, ये इंपॉर्टेंट बिल्कुल भी नहीं है, पढ़ लेते हैं इससे। Make use of hardware software procedure जो कि सिक्योर हो, ऑब्वियसली बात है, जिससे उसमें कोई इंट्रूजन या मिसयूज, मतलब कोई, अ, दखल अंदाजी या मिसयूज ना हो सके, कहीं से कोई हैक वैक ना कर ले। Provide a reasonable level of reliability, लोग भरोसा कब करेंगे जब आपकी सर्विसेज सही होंगी और सिक्योर होंगी, या जो फंक्शन करना चाहते हैं वो परफॉर्म कर पाएँ। एडहर टू सिक्योरिटी प्रोसीजर्स जो इस एक्ट में बताए गए हैं, सीक्रेसी एंड प्राइवेसी के लिए कि भाई डेटा चोरी वोरी ना हो जाए, उन चीज़ों को फॉलो करो। Be the repository of all ESC issued under this act, then publish information regarding its practices वगैरह वगैरह, ये इनका काम है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Certifying authority to ensure compliance of the act, तो इस एक्ट का कंप्लायंस वगैरह करे, ये सर्टिफाइंग अथॉरिटी को इंश्योर करना है कि जो व्यक्ति वो अपने अंदर एम्प्लॉय कर रहा है, ठीक है, वो उस, उनको नॉलेज हो, एक्सपीरियंस हो, या कोई अगर क्राइटेरिया है, कोई क्वालिफिकेशन है, तो वो क्वालिफिकेशन होल्ड करते हो। तो 32 डिस्प्ले ऑफ लाइसेंस, आपने देखा होगा किसी भी ऑफिस में चले जाओ, आप अपन लॉ कर रहे हैं, अगर लॉयर के ऑफिस में जाओगे तो पीछे डिग्री लगी रहती है कि भाई एलएलबी यहाँ से, एलएलएम यहाँ से, नेट निकला तो यहाँ से, है कि नहीं। डॉक्टर के वहाँ चले जाओ ऑफिस में तो डॉक्टर की डिग्री लिखी रहती है कि भाई यहाँ से इन्होंने ये किया है, ये डॉक्टरेट वॉक्टरेट जो भी है इन्होंने यहाँ यहाँ से किया है, बाकायदा पीछे आप देखते हो लगे रहते हैं। वैसे ही बोल रहे हैं कि सर्टिफाइंग अथॉरिटी को भी डिस्प्ले करना है उसका लाइसेंस एट कॉन्स्पिशियस प्लेस, मतलब ऐसी जगह जहाँ पर नजर पड़ ही जाएगी, ऐसी जगह पर लगाना है प्रीमाइस पे, ठीक है। देन सेक्शन 30 बात कर रहा है सरेंडर ऑफ लाइसेंस। अगर आपका लाइसेंस रिवोक कर दिया तो ऑब्वियसली बात है, सस्पेंड कर दिया तो हो सकता है आपको बोले कि आप इसको सरेंडर कर दो हमारे पास। तो सर्टिफाइंग अथॉरिटी जिसका लाइसेंस सस्पेंड या रिवोक हुआ है वो इमीडिएटली आफ्टर ऐसे सस्पेंशन रिवोकेशन के बाद कंट्रोलर को लाइसेंस सस्पेंड सॉरी, अ, सरेंडर कर देगा। तो ऑब्वियसली बात है जो अपॉइंट करता है, जो देता है, उसी को आपको देना रहता है। जैसे ही सबसेक्शन 2 बात करता है एनी सर्टिफाइंग अथॉरिटी अगर फेल हो जाए लाइसेंस सरेंडर करने में या <clears throat> तो जो person in whose favour licence is issued वो क्या होगा, ऑब्वियसली गिल्टी होगा, उसने अपराध कर दिया ना सरेंडर करके, तो सजा क्या है वो इंपॉर्टेंट है कि छह महीने तक की सजा हो सकती है और फाइन जो है दस हजार रुपये तक का लगाया जा सकता है। तो इंपॉर्टेंट क्या है, सरेंडर के केस में सरेंडर नहीं किया तो छह महीने और फाइन जो कि दस हजार रुपये तक जा सकता है, ये इंपॉर्टेंट है। तो इसको स्टार मार्क कर लें, चारों तरफ स्टारों से घेर दें इसको। आगे बढ़ते हैं, सेक्शन 34 बात करता है डिस्क्लोजर के बारे में, ठीक है। सर्टिफाइंग अथॉरिटी जो है डिस्क्लोज करेगी इन दी मैनर जो कि रेगुलेशंस बोलते हैं वैसे। कैसे? तो उन्होंने बोला उसका इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर सर्टिफिकेट आप डिस्क्लोज करो, आप सर्टिफिकेशन प्रैक्टिस स्टेटमेंट जो रिलेवेंट है वो डिस्क्लोज करो, अगर आप रिवोकेशन हुआ है, सस्पेंशन हुआ है आपके सर्टिफिकेट का, तो आप उसका नोटिस दो, एंड एनी अदर फैक्ट जो मटेरियल या एडवर्सली अफेक्ट करता है आपकी या ईएससी, मतलब ईएससी की रिलायबिलिटी को जो अथॉरिटी ने इशू की है, तो आप उसके बारे में ही बताओ कि भाई हैक वैक हो गया था, कॉम्प्रोमाइज हो गया, तो इस सब के बारे में आपको इंफॉर्मेशन देनी होगी। Subsection 2, where in the opinion of certifying authority any event has occurred या कोई सिचुएशन आई है जिससे integrity of its computer system, मतलब हैक वगैरह हो गया, तो <clears throat> ईएससी वगैरह हैक हो गया या कुछ भी कर दिया जिससे वो ग्रांट करते हैं, तो वो सर्टिफाइंग अथॉरिटी जो है वो क्या करेगी, रीजनेबल एफर्ट्स लेगी, नोटिफाई करेगी एनी पर्सन जिसकी अकरेंस या मतलब जिसका भी डीएससी ईएससी अगर कुछ चोरी हुआ कोई डेटा कुछ, तो उनको बताया जाए, एंड एक्ट करेगा in accordance with the procedure जो स्पेसिफाइड है सर्टिफिकेशन प्रैक्टिस स्टेटमेंट में कि ऐसी सिचुएशन में हम कैसे डील करेंगे, तो वो उस प्रकार डील करेंगे, इतना कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। स्किप भी करना चाहो कर लो, बट एटलीस्ट मेरा ऐसा बोलना होता है कि एक बार तो आप उसको पढ़ लो, गलती से भी क्वेश्चन आ जाए तो आपका बन जाएगा, अदरवाइज लोड लेने वाली बात यहाँ पर नहीं है। ओके, सो आगे बढ़ते हैं चैप्टर 7 की ओर। आई होप यहाँ तक अभी तक आपको सब कुछ क्लियर समझ में आ रहा होगा। अगर क्लियर आ रहा है तो ठोको ताली, ठोको ताली, और यूट्यूब पे होता है कि ठोको लाइक, तो यार एक लाइक तो बनता है। चलो आगे बढ़ते हैं चैप्टर 7 इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर सर्टिफिकेट से रिलेटेड बात करें। बात करता है certifying authority to issue ESC। हमने देखा अभी तक कि कंट्रोलर जो है वो लाइसेंस देता है आपका सर्टिफाइंग अथॉरिटी को, और फिर ये जो है ईएससी डीएससी वगैरह ये इशू करते हैं। तो सर्टिफाइंग अथॉरिटी यहाँ पर इशू कर रहा है ईएससी, देख लेते हैं। Any person may make an application, कोई भी व्यक्ति एप्लीकेशन लगा सकता है किस चीज के लिए, सर्टिफाइंग अथॉरिटी को कि भाई हमको ईएससी दे दो, ठीक है। देन सबसेक्शन 2, जो भी एप्लीकेशन है वो अकम्पनीड बाय फीस होगा जो कि 25,000 से ज्यादा नहीं होगा। ये अच्छी बात है कि ऊपर भी हमने देखा था लाइसेंस के लिए भी 25,000 रुपए से ज्यादा की फीस नहीं थी, यहाँ भी बोल रहा है कि सर्टिफाइंग अथॉरिटी को जो है, अ, एप्लीकेशन देगा उसमें फीस जो है 25,000 से ज्यादा तो नहीं होगी।
ठीक है, जो कि सर्टिफाइंग अथॉरिटी को पे किया जाएगा। तो एक बहुत अच्छी चीज़ हो गई कि हमें दोनों जगह अलग अलग याद नहीं करना है, दो ही चीज़ है, एक पच्चीस हज़ार है और रिन्यूअल के केस में पाँच हज़ार है। आगे बढ़ते हैं। प्रोवाइडेड दैट प्रिस्क्राइबिंग फीस जो है ना सबसेक्शन टू में, ये डिफरेंट फीस हो सकती है डिफरेंट क्लासेस ऑफ एप्लीकेंट्स के लिए, ठीक है। देन एवरी सच एप्लीकेशन जो है accompanied by a certification practice statement और where there is no such statement, तो स्टेटमेंट जो कंटेन करेगा सच पर्टिकुलर जो भी रेगुलेशन में दिया हो कि कुछ ना कुछ आपको एक स्टेटमेंट या कुछ देना है तो फिर वैसा देना होगा अगर सर्टिफिकेट प्रैक्टिस स्टेटमेंट नहीं है तो। Then subsection four, on receipt of an application under subsection one, certifying authority क्या करेगा, वो जो भी अगर सर्टिफिकेट प्रैक्टिस स्टेटमेंट दिया है उसको कंसिडर करेगा, देखेगा, पढ़ेगा, समझेगा और इंक्वायरी वगैरह करने के बाद उसको लगता है कि हाँ आप फिट हो तो आपको ग्रांट कर देगा ईएससी, ठीक है, और लगता है कि नहीं हो फिट तो रिजेक्ट कर देगा आपका एप्लीकेशन। अगर एप्लीकेशन रिजेक्ट करता है तो आपको मालूम है रिजेक्ट आर और R for reasonable opportunity of being heard दी जाती है। आगे बढ़ते हैं सेक्शन 36। सेक्शन 36 बात कर रहा है representation upon issuance of DSC. इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप इसको रीड करना चाहें कर लें, बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है इसलिए मैं नहीं बता रहा हूं, वरना मैं पढ़ा देता इसको। आप इसको रीड कर लें, आसानी से समझ में आ जाएगा आपको। देन आता है suspension of DSC, important. Suspension के बारे में बात कर रहा है। सस्पेंशन ऑफ डीएससी देखिए बात करता है subject to the provision of subsection two, certifying authority जो है जिसने इशू किया है डीएससी वो सस्पेंड भी कर सकता है डीएससी, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। जो इशू कर रहा है, जैसे कि हमने देखा था कंट्रोलर और सर्टिफाइंग अथॉरिटी के केस में, कंट्रोलर ऑफ सर्टिफाइंग अथॉरिटी ने सर्टिफाइंग अथॉरिटी को लाइसेंस दिया और वो चाह रहा था तो रिवोक भी कर रहा था। तो यहां पर बात आ रही है कि सर्टिफाइंग अथॉरिटी कर रहा है डीएससी को सस्पेंड, तो इन्होंने बोला on receipt of a request. अब ये कब कब सस्पेंड करेगा, अब जो अगला सामने वाला जो सब्सक्राइबर है वो खुद ही रिसिप्ट, खुद ही रिक्वेस्ट कर दे कि भैया आप तो सस्पेंड कर दो, हमको नहीं करना, ठीक है, या रिवोक कर दो इस तरीके से। तो जब खुद ही रिक्वेस्ट कर रहा है तो तब कर सकता है। कब कर रहा है, सब्सक्राइबर कर रहा है जो लिस्टेड है डीएससी में, या कोई भी पर्सन जो ऑथराइज्ड है सब्सक्राइबर के बिहाफ में एक्ट करने के लिए, ऐसी ये खुद ही रिक्वेस्ट कर रहे हैं जाके तो कर दिया जाएगा। देन बी बात कर रहा है if it is of the opinion that DSC जो है ना सस्पेंड कर देना चाहिए पब्लिक हित के लिए, तब भी किया जा सकता है, ठीक है, ओके। तो क्या है ना डीएससी वगैरह ये कंपनीज में आप देखोगे तो डायरेक्टर वगैरह को भी ज़रूरत पड़ती है, है ना, डायरेक्टर वगैरह को लगाने होते हैं, तो हो सकता है कहीं कोई फ्रॉड या ऐसे कोई केस में इन्वॉल्व हो तब भी सस्पेंड वगैरह चीज़ें हो जाती हैं। उतना इन डेप्थ में हमें क्या करना, हमें तो हमारे इस सेक्शन से मतलब है कि ये क्या बात करता है। देन सबसेक्शन टू बात करता है डीएससी जो है ना shall not be suspended for a period exceeding fifteen days जब तक अपॉर्चुनिटी ना दे दी जाए। ओके, अब देखो यहाँ पर पंद्रह दिन है, हमको समझ में आ गया सर आप क्या कहना चाह रहे हो। यहाँ पंद्रह दिन जैसे ही आपने बोला हमको वहां वाले दस दिन याद आ गए। कौन से वाले दस दिन?
जहां पर सर्टिफाइंग अथॉरिटी का आप सस्पेंड कर रहे थे। कंट्रोलर सस्पेंड कर रहा था, 10 दिन से ज़्यादा नहीं कर सकता, 10 दिन से ज़्यादा करना है तो क्या देना होगा, अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड, कि भैया आप कुछ कहना चाह रहे हो, आप इसके बारे में कुछ कहना चाहते हो, हम सस्पेंड करने जा रहे हैं। तो यहाँ पर 15 दिन है, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आगे बढ़ते हैं, on suspension of a DSC under this section certifying authority communicate करेगी सब्सक्राइबर को। ऑब्वियसली बात है यार, अगले का आप सस्पेंड कर रहे हो, बता तो दो उसको, कम्युनिकेट करोगे नहीं करोगे? करोगे, बढ़िया बात है। आगे बढ़ते हैं, सेक्शन 38 बात करता है रिवोकेशन ऑफ डीएससी के बारे में। अभी हमने देखा सस्पेंड, ठीक है, अब आ गया रिवोकेशन, देखते हैं। सो, रिवोकेशन क्या बात कर रहा है कि सर्टिफाइंग अथॉरिटी जो है may revoke a DSC issued by it. ठीक है, ऊपर सस्पेंड कर रहे थे, यहाँ रिवोक कर रहे हो, कर दो। बोल रहा है कि सब्सक्राइबर या कोई भी अदर पर्सन जो है इसने रिक्वेस्ट की है कि भाई रिवोक कर दो, ऊपर ही बता चुका था ये वाला पॉइंट तो मैं आपको, तो रिवोक कर देंगे। दूसरा, सब्सक्राइबर की डेथ हो गई, ठीक है, कर देंगे रिवोक। तीसरा, कोई फर्म वगैरह थी वो वाइंड अप हो गई या डिसॉल्व हो गई फर्म, और सब्सक्राइबर जो है वो फर्म ही या कंपनी था, तो फिर क्या करेंगे, कुछ बचा ही नहीं है तो फिर क्या होगा, ऑब्वियसली बात है रिवोक हो जाएगा डीएससी। तो ये तीन मामले हैं। देखो क्वेश्चन अगर बनना चाह सस्पेंशन और रिवोकेशन ऑफ डीएससी के ऊपर, तो वो वैसे वाले क्वेश्चन नहीं आते 1 2 3 और ऑल ऑफ द अबव, जिनके answer automatically all of the above होते हैं, आपको ही मालूम होता है, हर किसी को मालूम होता है कि हाँ ये तीन चीजें जनरली है, ये तो ऐसा होगा ही होगा। तो ये वैसे वाले क्वेश्चन जो बहुत ही सिंपल और ईजी होते हैं, उन उस क्राइटेरिया के अंदर ही आता है। सबसेक्शन 2 बात करता है subject to the provision of subsection 3। Subsection 3 की बातों के प्रोविजन को ध्यान में रखते हुए बिगर हार्म किए सबसेक्शन 1 को सर्टिफाइंग अथॉरिटी बोलता है, सर्टिफाइंग अथॉरिटी डीएससी को रिवोक कर सकता है जो उसने इशू किया था बाय एट एनी टाइम, अगर उसकी ये ओपिनियन है तो। देख लेते हैं क्या ओपिनियन है। अब material fact represented in DSC is false, आपने डीएससी गलत इंफॉर्मेशन देके लिया। दूसरा, requirement for issuance of DSC was not satisfied, आपने एप्लीकेशन वगैरह लगाया है, आप पहले आपने सब कुछ क्राइटेरिया फुलफिल कर दिया, बाद में कुछ कंडीशन या रिक्वायरमेंट आपने फुलफिल नहीं की, तो वो क्या होगा, रिवोक कर दिया जाएगा आपका डीएससी। देन तीसरा, सर्टिफाइंग अथॉरिटीज प्राइवेट की और सिक्योरिटी सिस्टम कॉम्प्रोमाइज हो गया, हैक वैक हो गया, डीएससी वगैरह या कुछ भी उनका जो सिस्टम था वो हैक हो गया, आपकी प्राइवेट की आपके पास होनी चाहिए, पूरी जनता के पास है वो, किसी ने लीक कर दी इंफॉर्मेशन, तो फिर क्या होगा, तब भी उसको सस्पेंड कर देंगे क्योंकि अब रिलायबिलिटी नहीं बची ना, तो फिर वापस से इशू होगा वगैरह वगैरह चीजें होंगी। देन डी बात करता है subscriber has been declared insolvent, दिवालिया निकल गया, डेथ हो गई या सब्सक्राइबर फर्म था डिसॉल्व वगैरह हो गया, तो इन सारे केस में डीएससी सस्पेंड हो गया। जब भाई दिवालिया ही निकल गया तो फिर काहे का डीएससी।
देन सबसेक्शन 3 बात करता है डीएससी जो है रिवोक नहीं किया जाएगा जब तक मौका ना दिया जाए। मौका मौका याद आ रहा होगा आपको, ठीक है, बट हो नहीं पाया इस बार, बट ठीक है जीतेंगे अगली बार, कोई नहीं। On revocation of a DSC under this section certifying authority जो है कम्युनिकेट करेगी सेम टू द सब्सक्राइबर को। डीएससी रिवोक कर रहे हो अगले का तो अगले को बता दो, बस यही यहाँ पर लिखा हुआ है। 38 जो है इंपॉर्टेंट है, सस्पेंशन रिवोकेशन दोनों ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सेक्शन 39 नोटिस ऑफ सस्पेंशन और रिवोकेशन। डीएससी आप सस्पेंड कर रहे हो, रिवोक कर रहे हो 37 में 38 में, तो सर्टिफाइंग अथॉरिटी जो है वही पब्लिश करेगा नोटिस सस्पेंशन का, रिवोकेशन का रिपोजिटरी में, जैसा कि वहां पर था वैसे ही यहाँ पर बिल्कुल सिमिलर चल रहा है, आप देख रहे होगे। चलिए, जहां पर एक से ज्यादा रिपोजिटरी स्पेसिफाइड है तो सर्टिफाइंग अथॉरिटी पब्लिश करेगा नोटिस सारे उसमें। चलिए, तो ये यहाँ तक कंप्लीट हो गया है। अब आ जाते हैं चैप्टर 8, देख लेते हैं आज करना है नहीं करना है, कितना बड़ा है। ओके, छोटा ही सा है चैप्टर 8, कर लेते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट भी ऐसा कुछ खास है नहीं इसके अंदर से, यहाँ पर कोई क्वेश्चन भी नहीं बना है अभी तक। चैप्टर 8 जो है ड्यूटीज ऑफ सब्सक्राइबर। सब्सक्राइबर मतलब आप लोग, अगर आपने डीएससी वगैरह लिया है तो आप सब्सक्राइबर कहलाए, ठीक है। तो आपकी ड्यूटीज क्या है, और मजे की बात है कि ड्यूटीज दी नहीं है, ड्यूटीज नाम दिया है चैप्टर का बट एक्चुअल वैसी ड्यूटीज नहीं दी हुई है। बात करता है जनरेटिंग की पेयर, तो आपको मालूम है हमने देखा था एसिमेट्रिक क्रिप्टो सिस्टम में की पेयर होता है, की पेयर टू एक्स, याद आ रहा है नहीं आ रहा, डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है। और यहीं पर आपकी दो की होती है, प्राइवेट की और पब्लिक की। तो ये बोल रहा है DSC where any DSC the public key of which correspondence to the private key of that subscriber जो कि लिस्टेड है डीएससी में, डिजिटल सिग्नेचर सर्टिफिकेट में, अगर सब्सक्राइबर ने एक्सेप्ट कर लिया है तो सब्सक्राइबर जनरेट कर लेगा वो की पेयर अप्लाई करके सिक्योरिटी प्रोसीजर, जो भी प्रोसीजर होगा कि अगर आपने डीएससी ले ली तो फिर आप अपनी की जनरेट कर सकते हो, तो वही लिखा हुआ है। इंपॉर्टेंट क्या है इसमें, कुछ बन ही नहीं सकता, क्वेश्चन क्या ही बनेगा, मतलब यही है कि बस आप एक्सेप्ट कर लो तो फिर आप जनरेट कर लो। देन 48 ड्यूटीज ऑफ सब्सक्राइबर, कुछ नहीं लिखा इन्होंने, लिखा in respect of ESC subscriber perform करेगा ड्यूटीज जो प्रिस्क्राइब्ड होंगी, इन्होंने बताया ही नहीं एक्चुअल में ड्यूटी है क्या। 41 बात करता है एक्सेप्टेंस ऑफ डीएससी, तो सब्सक्राइबर जो है डीम टू हैव एक्सेप्टेड मान लिया जाएगा कि उसने एक्सेप्ट कर लिया है डीएससी, अगर वो पब्लिश कर दे, ऑथराइज कर दे डीएससी का पब्लिकेशन जो भी है, ऑथराइज कर दे पब्लिकेशन ऑफ डीएससी एक या एक से ज्यादा पर्सन को, या रिपोजिटरी में डाल दे कि भैया ये है मेरा आज से डीएससी। अदरवाइज डेमोन्स्ट्रेट कर दे उसका approval of DSC in any manner, not important. By accepting a DSC subscriber certify कर देगा to all who reasonably rely on the information contained in the DSC. Obviously अगर आपने एक्सेप्ट कर लिया है तो अगला व्यक्ति जो है आपके डीएससी पर रिलाई कर सकता है जो भी इंफॉर्मेशन उसके अंदर दी हुई है, क्योंकि आप ही एक्सेप्ट कर रहे हो। तब तो सब्सक्राइबर जो है होल्ड करेगा प्राइवेट की करस्पॉन्डेंस टू द पब्लिक की, जो कि लिस्टेड है डीएससी में, जो कि एंटाइटल है to hold the same. All representative made by the subscriber to the certifying authority and all material relevant information जो कंटेंट है वो सही है। यार इंपॉर्टेंट नहीं है, आप नहीं भी पढ़ना चाहो ना, बोर हो रहे हो I know, क्योंकि ये कुछ सेक्शन इतने कोई खास है भी नहीं, ठीक है। बाकी सी बात करता है ऑल इन्फॉर्मेशन डीएससी जो भी नॉलेज में है सब्सक्राइबर के वो सही है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें मानी जाएंगी।
देन 42 बात करता है कंट्रोल ऑफ प्राइवेट की, किसके पास होता है, सब्सक्राइबर या जो व्यक्ति ऑथराइज है उसके द्वारा। तो एवरी सब्सक्राइबर जो है एक्सरसाइज करेगा रीजनेबल केयर कि भाई हमारे पास कंट्रोल बना रहे प्राइवेट की का, ऐसा नहीं कि कुछ खाते पीते वक्त गिर जाए इधर उधर, आप छोड़ दो कोई और उठा के ले जाए, है ना, इस तरीके से। <laughs> जस्ट किडिंग। तो सब्सक्राइबर जो है एक्सरसाइज करेगा reasonable care to retain control of the private key corresponding to the public key listed in DSC and सारे स्टेप्स लेगा उसके कि भाई इसका डिस्क्लोजर ना हो, ठीक है। आगे, if the private key corresponding to the public key listed in DSC has been compromised, अगर प्राइवेट की आपकी कॉम्प्रोमाइज हो गई है तो सब्सक्राइबर जो है कम्युनिकेट करेगा बिगर कोई डिले के सर्टिफाइंग अथॉरिटी को कि साहब ऐसा ऐसा हो गया है, हमको बचा लो। Okay, explanation, it is hereby declare subscriber जो है लायबल होगा till he has informed the certifying authority that the private key has been compromised। मतलब जैसे ही लॉस हुई तुरंत बता दो, टाइम लगाया और उसका कहीं कुछ गलत मिसयूज हो गया तो आप उसके लिए लायबल हो जाओगे। ये आपका बात करता है सेक्शन 42 का एक्सप्लेनेशन, विच इज, uh, इंपॉर्टेंट, तो क्या है, ठीक ही है। ओके, सो यहाँ तक आई होप आपको क्लियर होगा, समझ में आया होगा। चैप्टर 9 से हम करेंगे नेक्स्ट, उसमें कवर करेंगे तो बस ऑलमोस्ट आपका एक कवर हो जाएगा, क्योंकि बहुत सारे सेक्शंस ओमिटेड भी हैं बीच में। अब हम पढ़ने वाले हैं पेनल्टीज, बड़ा ही मज़ा आने वाला है आपको। अब आप देखोगे कि जब आपका, आ, कंप्यूटर हैक कर ले कोई तो क्या पनिशमेंट होगी, जैसे कि, आ, कोई भी चीज़ आपका ऐसा कोई इलेक्ट्रॉनिक, अ, डिवाइस कोई हैक कर लेता है, कंप्यूटर, कंप्यूटर सिस्टम डैमेज कर देता है, वायरस डाल देता है इस तरीके से, तो फिर क्या उसमें पनिशमेंट वगैरह है, ये सब हम यहाँ पर देखेंगे। और कोई ऐसा कोई वीडियो लीक कर दे, कुछ कर दे, तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को आई टी एक्ट के अंदर चैप्टर 9 के अंदर मिल जाएगी। डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि आई टी एक्ट के अंदर पनिशमेंट कहाँ पर दी हुई है, चैप्टर 9 में दी हुई है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। बाकी हम इसको खैर कवर करेंगे ही नेक्स्ट वीडियो में, तो मिलते हैं, अ, नेक्स्ट वीडियो में।